हेलो बच्चों क्यासे हैं आप उम्मीद करते हूं आप बढ़ियों और एकदब मज़े में होंगे तो बच्चों आज हम पढ़ेंगे विराम चिन यानिकी पंक्चुएशन बच्चों अपने मन की भावों तथा विचारों को ठीक प्रकार से प्रकट करने के लिए हमें वाक्यों का उच्चारन करते समय कहीं पर कम तो कहीं पर अधिक रुकना पड़ता है मन की विचारों को इच्छा अनुसार प्रकट करवाने में विराम चिनों का महत्पून स्थान है यदि विराम चिनों को उच्छी स्थान पर नहीं लगाएं तो अर्थ का अनर्थ भी हो जाता है जब हम अपने भावों को भाशा के द्वारा व्यक्त करते हैं तब एक भाव की अभिवक्ती के बाद कुछ देर रुकते हैं यह रुकना ही विराम कहलाता है इस प्रकार विराम का अर्थ है रुकना या ठैना और चिन का अर्थ है निशान अर्थात रुकने में भेद प्रकट करने के लिए अलग-अलग चिनों को लगाना ताकि मन के भावों को जैसा हम समझाना चाते हैं उसी प्रकार पाठक सब्जे अर्थात लिखते समय वाक्य के बीच में रुकने की प्रक्रिया को स्पष्ट करने के लिए व्याकरण में जिन चिन्हों का प्रियोग किया जाता है उन संकेत चिन्हों को विराम चिन कहते हैं तो चली कुछ विराम चिन जान लेते हैं तो पहला विराम चिन है पून विराम, जो एक दंडे की रूप में दर्शाय जाता है, अर्द विराम उपर बिंदू नीचे कॉमा, अलप विराम, कॉमा, योजक चिन छोटा सा डैश का साइं, निर्देशक चिन बड़ा डैश साइं, विवरन चिन दो बिंदू और दो लिखते हैं उद्रान चिन ये डबल इन्वेटेड कॉमा सिंगल इन्वेटेड कॉमा होता है कोश्टक चेन दो सरकल हाफाफ इस तरह के आसपास होते हैं लोब सूचक चेन ये जब कुछ गड़बर हो जाए उसके लिए संक्षेप सूचक या लागव चिन ये शुन्य के रू समापती पर हम कुछ समय के लिए रुखते हैं तब अगला वाक्यॉ करते हैं वाक्यों को लिखते समय प्रश्न वाचाक या विस्म्यादी वोदक वाक्यों को छोड़कर शेट सभी कि अंत में पूर्ण विराम लगाया जाता है जैसे मोहन पुस्तक बढ़ रहा है वर लाग दूसरा है अर्द विराम जहां अल्प विराम के पेक्षा कुछ जादा देर या पूर्ण विराम से कम देर रुकना हो वहां अर्द विराम चिन का प्रियों किया जाता है अथात पूर्ण विराम और अल्प विराम के मध्य का चिन अर्द विराम है जैसे भारत संसार का धर्म गुरू है अर्ध विराम का चिन लगाएंगे ऐसा सबी जानते हैं और मानते हैं जब दो या दो से अधीक स्वतंत्र उप्पाक्यों के बीच को योजक ना हो तो अर्ध विराम का प्रियोग किया जाता है जैसे वे देर से उठा अर्द विराम का प्रियोग करेंगे नहा धोकर नाश्ता किया फिर अर्द विराम अपनी साइकल उठाई और चल दिया बचों मिश्रित या संयुक्त वाक्यों में दो विप्रित अर्थ प्रकट करने वाले वाक्यों के बीच में इस चिन का प्रियोग किया जाता है जैसे मैं उसे चाहता हूँ अर्द विराम का प्रियोग होता है जैसे मैंने उसे बहुत समझाया पर वे नहीं माना एक ही प्रकार के दो या दो से अधिक शब्दों या पदबंदों को अलग अलग दिखाने के लिए जैसे राम शाम गुपाल और नरेश रमेश आये हैं बच्चों संबोधन शब्द के बाद भी अलप विराम का प्रियोग होता है जैसे आयूश तुम इधर आओ आयूश के बाद अलप विराम का प्रियोग होता है जैसे उसने कहा और अलप विराम का प्रियोग हुआ आज हम बाजार जाएंगे पत्र में अभिवादन लिखते समय अल्प विराम का प्रियोग होता है समापन के समय पता लिखते समय महीने की तारीक और वर्ष को अलग करने के लिए अल्प विराम का प्रियोग किया जाता है जैसे अभिवादान के लिए पूजय पिता जी उसके बाद हम अल्पिराम का चिन लगाते हैं समापन के बाद भवदिये अल्पिराम का चिन लगाएंगे पता लिखा हमने राम लाल बी 113 लाचपत नगर और तो रामलाल के बाद अर्दविराम, B. 113 के बाद अर्दविराम, तारीक और वर्ष पकट करने के लिए जिसे 4 जुलाई उसके बाद अर्दविराम लगाएंगे 2023 तो यह सब अल्प विराम कप्रियों कहा कहा किया जाता है यह इसमें समझाया गया है चलिए अब जानते हम चौथा है योजक चिन हमारा जब दो या दो से अधेग समान अर्थ वाले विप्रितार्थक पुन्रा वृत्ति वाले शब्दों को मिलाना हो तब योजक चिन का प्रियों होता है जैसे माता पिता इनके बीच में योजक चिन आएगा पांचवाए निर्देशक चिन यदि किसी बात का उधारन आगे दिया जाना हो तो निर्देशक चिन का प्रियों किया जाता है जिसे कवीता ने कहा निर्देशक चिन लगाए मैं बिमार हूँ इसका प्रियोग विशे विभाग सम्मंदी हर एक शिर्षक के आगे वाक्यों व्यक्यांचों अत्वा पदों के मध्ये समय अत्वा भाव को विशिश रूप से व्यक्त करने ही तू उधारन अत्वा जैसे के बाद उधरन के अंत में लिखक के नाम के पूर और कथो कथन में आगे किया जाता है अब छटा है बच्चों विवरन चिन जब किसी बात का विवरन उत्तर या उधारन अगली पंती में देना हो तो विवरन चिन का प्रियोग किया जाता है जैसे बनों के लाम, लिमन्कित हैं, विवरंड चिन लगाएंगे हम और साथ हैं विस्मयादी बुदक चिन शोक, आश्चरे, घ्रणा, प्रसंदता, आदी मनोभाओं को प्रकष करने के लिए जिन शब्दों का प्रियूग किया जाता है जैसे हाई विश्मादी बुदक चिन लगाएंगे मैं लूट गया और यह विश्मादी बुदक चिन तुम का वाएं और आप मैं प्रश्ण वाचक चिन प्रेश्ण वाचक चिन का प्रयोग उन वाक्यों के अंत में किया जाता है जिनका प्रयोग प्रेश्ण पुछने के लिए होता है जिसे आप कौन है प्रेश्ण वाचक चिन का प्रयोग करेंगे पाठकों या पाठों के शीरशग पुस्तक समाचर पत्र आदी का नाम लिखने में इकरहन उदरन चिनों का प्रियोग किया जाता है जैसे बाल भारती इकरहन उदरन चिन में रखेंगे इसकों बच्चों की पुस्तक है जब किसी पुस्तक के आंच अत्वा वक्ता के कथन को उनी शब्दों में उदरित किया जाए तो दोहरे उदरन चिन का प्रियोग होता है मतलब वैसा का वैसा ही लिखते हैं हम तो दोहरे उदरन चिन का प्रियोग करते हैं जैसे उसने कहा मेरे आने तक तुम यहीं प्रतिक्षा करो इसे दोहरे उदरन चिन में हम रखेंगे और यासे वैं प्रियंवदा प्रिये बोलने वाली स्थरी को कोश्टक में र Richardson करी में यादि कि उद्रण को देते समय जब अरद्रिष्ट अंच में से स्थान या समय के अभाव में किसी अंच विशेश की आवशक्ता ना हो पर किसी उधराण को देते समय जब दृत अंच में से स्थान या समय के अभाव में किसी अंच विशेश की आवशक्ता ना होने पर कुछ शब्द या वाक्य छोड़ दिया जाता है जैसे हर मनुष्य को यह शिक्षा दी जाती है संग्षेप सुचा क्या लागव चिन संग्षेप यानि कि छोटा लिखने के लिए किसी शक्त को संग्षेप में लिखने के लिए उसका कुछ प्रारम अंश लिखकर संग्षेप चिन लगा देते हैं जिसे डॉक्टर पूरा ना लिखकर डा उपरागद्वनिक चिन और लगवचिन लगा दिया। इस्वी बडी और लगवचिन, जवाला नहरू ज़ो और लगवचिन। ये लगाने से पता लग जाता है कि हम इसे संग शेप में लिख रहे हैं। लिखते समय जब वाक्य में कोई बात छूड़ जाती है परनतु बाद में उसकी जूड़ने की आवशक्ता का अनुबह होता है तो छूटे वे स्थान पर हस्प्रत का प्रियूक करके वेबात लिख दी जाती है। जिसे माता पिता बच्चों को सदा प्रसन देखना चाते हैं। इसमें अगर कोई शब्द छूड़ गया तो हम हस्प्रत चिन लगाकर उस शब्द को उपर लिख देते हैं। जिर्देशक चिन, वेवराण चिन, विसमें अधिबोधक चिन, प्राश्नवाचक चिन, उधराण चिन, कोश्टक चिन, लोपसूचक चिन, लागव चिन, हस्त प्रद या तुर्टी सूचक चिन। तो उम्मीद करते हैं। बच्चों आपको ग्राम चिन अच्छे से समझ जाये होंगे, अब इसका भ्यास कारे आप स्वाहिं कीजिए।